जय माता दी मित्रों मित्रों Maa Kalka Astrology चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। मित्रों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं monthly prediction for Pisces ascendant April 2023। Meen लगन के जातकों के लिए अप्रैल माह का मासिक फल आइए आरंभ करते हैं। मित्रों, अगर आपकी लगन कुंडली के अंतर्गत यहाँ पर लगन में 12 नंबर लिखा हुआ है, इसका मतलब आपका मीन लगन है, जो कि एक जल तत्व लगन है, द्विस्वाभाविक लगन है। द्विस्वाभाविक लगन होने के कारण थोड़ा वही कंफ्यूजन व्यक्ति में या डुअलिटी काफ़ी अधिक पाई जाती है, दोहरा गुण पाया जाता है और साथ ही ऐसा व्यक्ति अपने आप को समय अनुसार बदल भी लेता है, अपने, अ, फिक्स भी रहता है, बदल भी जाता है, दोनों ही तरीके का जो स्वभाव रहता है वो रहता है। साथ ही जल तत्व लगन होने के कारण इमोशंस, भावनाएं काफ़ी अधिक रहती हैं, लविंग एंड केयरिंग नेचर होता है, कंपैरिजन का भाव, कंपटीशन का भाव काफ़ी अधिक रहता है और हमेशा व्यक्ति चाहता है कोई एक व्यक्ति साथ दे, जिसके कारण व्यक्ति अगर किसी व्यक्ति का साथ मिल जाता है तो व्यक्ति कठिन से कठिन कार्य भी कर लेता है। थोड़ा सा कंफर्टेबल जोन में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। अब देखिए यहाँ पर, अ, अप्रैल माह के अंतर्गत सबसे पहले लगन के मालिक गुरुदेव जो कि बृहस्पति बनते हैं, गुरु बनते हैं और वो लगन पर ही गोचर करेंगे, जो कि कर्म के भी मालिक बनकर हैं लगन पर। तो विशेषतः अभी तक आपके ये 22 अप्रैल 2023 तक ही रहेंगे। अब यहाँ से एक वर्ष उपरांत हो गया पूरा, अब एक वर्ष उपरांत आपका 22 अप्रैल 2023 से ये यहाँ पर गुरु meen rashi से मेष राशि में गोचर करने वाले हैं। तो अभी 22 अप्रैल तक आप ऐसा महसूस करेंगे कि देखिए विशेष तौर पे आपका लगन पर गुरु का प्रभाव कहीं ना कहीं आपके माइंड के अंतर्गत काफ़ी सारे विचारों को समाये हुए, काफ़ी सारा ज्ञान आपने अर्जित किया, स्वाभिमान भी आया, कर्म स्थान का मालिक बनकर भी लगन पर है, कर्म के, कर्म को लेकर, कर्म क्षेत्र को लेकर विशेष तरक्की भी आपने करी है, विशेष उन्नति भी करी है आपने, जिसके कारण थोड़ा सा आपको, अ, कह सकते हैं आपका स्टेटस कह सकते हैं, अ, वो भी आपका बढ़ा है, या आपका पद जो है वो भी बढ़ा है, क्योंकि गुरु ने यहाँ पर meen rashi में हंस राजयोग का भी निर्माण कराया है, जो कि कहीं ना कहीं आपको ज्ञान की दृष्टि से भी आपके लिए विशेष अच्छा, आपके सामाजिक तौर पे छवि को लेकर भी बहुत अच्छा, इन सब बातों को लेकर काफ़ी अच्छा, अ, जो चल रहा था वो गुरु का प्रभाव के कारण यहाँ पे चल रहा था। विशेष तौर पे लगन पर आने के कारण कहीं ना कहीं, अ, स्वास्थ्य की दृष्टि से थोड़ा आपका वजन भी बढ़ रहा था, ये भी स्थिति 22 अप्रैल 2023 तक देखने को मिलेगी। अब वहीं गुरु की दृष्टि, जो पांचवी दृष्टि आपके संतान भाव पर, संतान ज्ञान शिक्षा प्रेम संबंध, उसमें गुरु की अमृत समान दृष्टि आपके लिए फायदा पहुंचा रही थी। ये गुरु की बहुत अच्छी पोजीशन चल रही थी, जिसके कारण आपको बहुत सारे क्षेत्रों में लाभ आपको मिल रहा था। ये 22 अप्रैल 2023 तक अभी मिलेगा। तो यहाँ पर गुरु की दृष्टि के कारण जो निसंतान थे उनको संतान प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा समय अभी 22 अप्रैल तक है।
आ, हो सकता है कि जो व्यक्ति कहीं पढ़ने पढ़ना चाहते हैं, किसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उनके लिए भी समय मन चाही जगह पर एडमिशन मिलने के लिए या फिर काफ़ी अच्छी समय है पढ़ाई के लिए, तरक्की करने के लिए, शिक्षा ग्रहण करने के लिए, उन सब चीज़ों के लिए भी। वहीं गुरु की सीधी दृष्टि आपके सप्तम भाव पर वैवाहिक सुख को बढ़ा रही थी। अविवाहित के लिए विवाह हो रहा था, जो व्यक्ति विवाहित है उनकी मैरिड लाइफ में बहुत खुशियाँ थी, वो सब चीज़ें स्थिति अच्छी चल रही थी। साथ ही साथ पार्टनरशिप या बिजनेस को लेकर भी बहुत अच्छी स्थिति यहाँ पर गुरु का प्रभाव दे रहे थे। वहीं गुरु की नवी दृष्टि, भाग्य की दृष्टि भाग्य भाव पर विशेष तौर पर भाग्य में वृद्धि कर रही थी आपके पिता गुरु का सहयोग साथ और साथ ही साथ उच्च शिक्षा संबंधित कार्य में भी आपको भाग्य के साथ विदेश से शिक्षा ग्रहण करने में भी आपको लाभ मिल रहा था। तो कहीं ना कहीं भाग्य की दृष्टि से, धार्मिक कार्यों की दृष्टि से भी ये गुरु का गोचर आपके लिए भी काफ़ी फायदेमंद था और कर्म स्थान में तो विशेष तौर पर फायदेमंद आपके लिए सिद्ध हो ही रहा था। और कहीं ना कहीं काम को लेकर आप काफ़ी तवज्जो दे रहे थे अपने काम को लेकर, वो एक सब स्थिति यहाँ पर चल रही थी। अब वहीं 22 april 2023 से लगन के मालिक और कर्म के मालिक धन भाव में जाएंगे, राहु के साथ रहेंगे। तो देखो संगत का तो अब आपको प्रभाव आपको देखने को मिलेगा ही कि अपनी संगति पर 22 april 2023 के बाद विशेष ध्यान रखना है और कर्म स्थान के अंतर्गत भी आप क्या कर रहे हैं उसमें थोड़ा भ्रम भी उत्पन्न होगा, तो थोड़ा आपको वहां पर सावधान होकर काम करना पड़ेगा। विशेष तौर पर धन की दृष्टि से तो इस समय आपके लिए अच्छा ही रहे, रहा, रहेगा, तो मतलब धन की दृष्टि से काफ़ी अच्छा कह सकते हैं। वहीं गुरु का प्रभाव द्वितीय भाव में थोड़ा पारिवारिक तौर पर दिक्कतें महसूस करनी पड़ेगी आपको। वहीं गुरु की पांचवी दृष्टि ज्ञान की दृष्टि से षष्ठम भाव पर, षष्ठम भाव पर जब गुरु की ज्ञान की दृष्टि पड़ेगी नौकरी के लिए बहुत अच्छा रह जाएगा। आपके अगर जो शत्रु बाधा है उससे ये उस उसको शांत कर कर उन पर आपको विजय दिलाएंगे, मुकदमे वगैरह में विजय मिलेगी। तो इन सब चीज़ों के लिए कंपटीशन वगैरह आपके क्लियर होते हुए नजर आएंगे, उन सब चीज़ों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो रोग रिपुर इन झगड़े कलह कलेश इन सब चीज़ों से आपको मुक्ति दिलाने वाले रहेंगे। वहीं गुरु की सीधी दृष्टि रहेगी अष्टम भाव पर, ससुराल पक्ष से आनंद महसूस होगा। कहीं ना कहीं अभी असंतुष्ट महसूस कर रहे हैं केतु के प्रभाव के कारण, कहीं ना कहीं ससुराल पक्ष के साथ संबंधों में मधुरता या उसका उन, उसमें सुधार आने का प्रयास रहेगा। साथ ही साथ स्वास्थ्य की दृष्टि से भी ये आपको फ़ायदा दिला सकते हैं। और थोड़ा गुरु राहु जब तक हैं तब तक थोड़ा अपने स्वास्थ्य को लेकर या अपने उन चीज़ों को मतलब अपनी संगत को लेकर विशेष आपको ध्यान रखना ही चाहिए। और यहाँ पर देखिए गुप्त ज्ञान में विशेष वृद्धि कराने वाले रहेंगे, गुप्त ज्ञान आपको मिलेगा, रिसर्च कार्य में आपको फ़ायदा मिल सकता है। तो ये सब चीज़ें अच्छे हैं, under the ground resources से रिलेटेड वर्क है तो वहाँ पर भी आपको काफ़ी फ़ायदा आपको मिलेगा। वहीं गुरु की नवी दृष्टि, भाग्य की दृष्टि कर्म स्थान पर रहेगी। तो यहाँ पर क्या रहेगा कि कहीं ना कहीं कुछ आप अपने आप को एक्सपेंड करने का कर्म स्थान में प्रयास करेंगे और वहीं पर गुरु अपने नवी भाग्य की दृष्टि से भाग्य भाव की दृष्टि भाग्य की दृष्टि से कर्म स्थान को देखेंगे, तरक्की काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। आपके लिए समय आगे का भी काफ़ी अच्छा है, बस थोड़ा बहुत ध्यान रखना है कि आपकी संगत कैसी है और लालच वश कहीं कोई गलत जगहों पर नहीं जा रहे हैं, वो सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। बाकी आपके लिए ये समय बाईस april 2023 के बाद भी गुरु का गोचर आपके लिए बहुत फायदेमंद है, आपको बहुत लाभ बहुत तरक्की आपको देने वाला रहेगा। अब देखें यहाँ पर गुरु के साथ पहले शनि का भी एक बात देख लेते हैं। देखिए शनि का प्रभाव, शनि आपके लाभ भाव के स्वामी, आय भाव के स्वामी, शनि आपके बारहवें घर में गोचर कर रहे हैं।
शनि जैसे ग्रह बारहवें घर में कहीं ना कहीं आप जो ये जो प्लानिंग कर रहे हैं, लगन का मालिक जो इस तरीके से प्लानिंग कुछ बड़ा कुछ करना चाह रहे हैं, बड़ा धन लाभ की ओर आप अग्रसर या कर्म स्थान में अपने आप को काफ़ी टॉप पर ले जाना चाह रहे हैं, वहीं आप शनिदेव का प्रभाव बारहवें घर में आपको अकेला भी बनाए हुए है। यहाँ कहीं ना कहीं सपोर्ट सिस्टम कम मिल रहा है, अकेले ही अपने ज्ञान के बल पर आप अपने आप को आगे बढ़ाना बढ़ाएंगे, ये एक स्थिति दिख रही है। साथ ही साथ जो चाचा, मित्र, बड़े भाई बहन, वो कहीं ना कहीं आपके लिए थोड़ी दिक्कतें बना सकते हैं। और साथ ही एक और बात यहाँ पर कही जाएगी कि आपका जो आपकी जो इनकम है वो या तो फ़ॉरेन से हो सकता है कि अगर आप अगर आपको इनकम लेनी है, अब आने वाला समय जो अभी ये समय चल रहा है, इस समय के अंतर्गत अगर आप इनकम प्राप्त करना चाहते हैं जॉब वगैरह, तो कहीं ना कहीं आप बाहर की कंपनियों में जॉब करें, फ़ॉरेन से रिलेटेड संबंध बनाएं, आपको फ़ायदा मिलेगा, लाभ मिलेगा। और वहीं पर देखिए शनिदेव कर्म के कारक ग्रह होकर बारहवें घर के अंतर्गत जैसा कि गोचर कर रहे हैं, हॉस्पिटल का भी घर है ये, हॉस्पिटल विदेश या हॉस्पिटल रिलेटेड अगर आप कुछ काम कर रहे हैं वहाँ से संबंध आपको फ़ायदा दिला सकता है। या फिर अगर आप कुछ गुरु के आश्रम से संबंधित भी काम कर रहे हैं, वहाँ पर भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। कहीं ना कहीं ये आपको सेवा से जुड़े हुए कार्य में आपको बहुत बड़ा फ़ायदा आपको दिलाने वाला है। हॉस्पिटल वगैरह के संबंध बनते रहेंगे, हो सकता है आपकी खुद की हेल्थ के कारण आपको जाना पड़े। अगर आप हो सकता है अगर आप डॉक्टर हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा समय ये कह सकते हैं, आपको फ़ायदा मिलेगा आपका, क्योंकि इनकम का मालिक आपका बारहवें घर में, आपको वहीं से इनकम आएगी, हॉस्पिटल से बढ़िया इनकम आप करते हुए नजर आएंगे। मूल त्रिकोण राशि के अंतर्गत है। अगर आप डॉक्टर हैं आपको बहुत फायदा, बहुत लाभ होगा। आप विदेशों से भी आप लाभ ले सकते हैं, आप हॉस्पिटल वगैरह के काम में तो वहाँ से भी आप बहुत अच्छा मतलब आप लाभ लेते हुए नजर आएंगे। वहीं देखिए शनिदेव की दृष्टि, शनिदेव की तीसरी दृष्टि रहेगी आपके द्वितीय भाव पर। <clears throat> पारिवारिक तौर पर मुसीबतें, आप मुसीबतों का सामना करना ही पड़ेगा, क्योंकि अभी तक क्या था कि देखो राहु था, शनि की दृष्टि थी, अब लगन के मालिक को खुद जाकर देखना पड़ रहा है कि चल क्या रहा है, क्योंकि ये द्वितीय भाव आपका कुटुंब का है, परिवार, खानदान, लोग, ये सब इसी में आते हैं। साथ ही साथ आपकी वाणी का भी है और आपके धन संचय का भी है। तो इन इन चीज़ों को लेकर कहीं ना कहीं आप उसमें चेक करने जाओगे, मतलब लगन का मालिक खुद जाएगा, मतलब आप अपनी ऊर्जा का कुछ भाग इन सब चीज़ों में भी देने वाले हैं जिसमें कुटुंब परिवार ज़्यादा शामिल रहेगा, परिवार के लोग वो आपको कहीं ना कहीं वहाँ पर, क्योंकि आप राहु का प्रभाव है तो वहाँ पर क्या है, कहीं ना कहीं षड्यंत्र रचे जा सकते हैं, किसी तरीके के मतभेद, परेशानी, भ्रम उत्पन्न होना इत्यादि चीज़ें, और कहीं ना कहीं एक फैमिली को तोड़ने का काम करना, कुछ ऐसा बोल देना जिससे आप अलग हो, मतलब सब अलग हो रहे हैं, इस तरीके का जो दिक्कत है। क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि संघर्ष की दृष्टि कुटुंब भाव पर, परिवार के भाव पर है, तो आगे का जो समय है वो कहीं ना कहीं पारिवारिक तौर पर आपके लिए दिक्कत कह सकते हैं, और थोड़ा पैतृक संपत्ति को लेकर भी थोड़े विवाद रह सकते हैं, वहां पर से भी परेशानी बन सकती है। वहीं शनिदेव की सीधी दृष्टि और गुरु की दृष्टि षष्ठम भाव पर, ये कहीं ना कहीं षष्ठम भाव पर जब गुरु और शनि का दोनों का प्रभाव आएगा तो नौकरी के लिए बहुत अच्छा है। नौकरी वगैरह चेंज करना चाहते हैं, नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, कंपटीशन क्लियर करना चाहते हैं, उन सब के लिए या शत्रु पर विजय प्राप्त करने के लिए उनके लिए अच्छा कहा जाएगा। वहीं शनिदेव की दशम दृष्टि रहेगी, कर्म दृष्टि भाग्य भाव पर। देखो यहाँ पर शनिदेव अपना सारा का सारा आप अपने इन्वेस्टमेंट, एक बड़े इन्वेस्टमेंट के विशेष ध्यान रखिएगा, कि एक बड़े इन्वेस्टमेंट की ओर जा रहे हैं और वो इन्वेस्टमेंट शनि का प्रभाव अपने षष्ठम भाव को भी देखेगा, दशम दृष्टि, नवम भाव, भाग्य भाव, धर्म के भाव को भी देखेगा। कुछ धर्म के लिए कोई बड़ा काम आप कर सकते हैं। बड़ा काम शनिदेव आपके धर्म के लिए, धर्म के लिए बड़ा काम आप समझते ही हैं कि कोई पूजा पाठ ही नहीं, उससे अलावा भी जैसे किसी बहुत बड़े रोजगार की व्यवस्था दुनिया के लिए कर देना या कुछ ऐसा बड़ा कुछ कर देना जिससे बहुत बड़े लेवल पर गरीबों की सेवा हो जाए, तो वो एक स्थिति कह सकते हैं। अब हो सकता है कि अगर आप एक डॉक्टर हैं, आप एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल बनवा दें जिससे आप बहुत सारे मतलब मरीज आपके हॉस्पिटल में आ सकते हैं, अपना इलाज करा सकते हैं, मतलब कहीं ना कहीं इन चीज़ों के लिए भी बहुत अच्छा कह सकते हैं। वहीं शनिदेव का प्रभाव दशम दृष्टि, कर्म दृष्टि, नवम भाव, पिता के लिए, गुरु के लिए भी आप बड़े कर्म करते हुए नजर आएंगे। और देखिए गुरु के लिए, गुरु के आश्रम में बैठकर शनिदेव कर्म करा रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं आपका पैसा गुरु के आश्रम से संबंधित हो सकता है कि आप गुरु का आश्रम, हो सकता है कोई आप बहुत बड़ा कुछ गुरु, अपने गुरु से संबंधित कुछ आश्रम बनवा दें और उससे संबंधित आपके कर्म होते हुए नजर आए, वो भी संभावना यहाँ पर बनती हुई दिखाई देती है। विशेष तौर पर अगर आप जन्म स्थान से दूर विदेशों वगैरह से संबंध बनाएंगे, वहां पर भी आपको लाभ मिलने वाला रहेगा। आप देखें यहाँ पर राहु केतु के प्रभाव, जैसा कि राहु द्वितीय भाव में चल रहा है केतु, तो वो हमें बताया कि राहु के प्रभाव के कारण आपको फाइनेंस में अपने और साथ साथ फैमिली के अंतर्गत विशेष फोकस, मेन फोकस अपना रखना है। दांतों से संबंधित परेशानी, मुख से संबंधित परेशानी आपके, और कितने व्यक्तियों को देखिए रा, राहु का प्रभाव चल रहा है जिनकी जन्म कुंडली में दिक्कत चल रही, जन्म कुंडली में मतलब ग्रह गोचर, ग्रह स्थिति ऐसी है या दशा खराब चल रही है, ये राहु सेकेंड हाउस में आकर आपके लिए अच्छा नहीं है। दांतों से संबंधित, मुख से संबंधित थोड़ा कुछ सीरियस इश्यूज आपको दे सकता है, तो ध्यान रखिएगा आप। आप देखें यहाँ पर सूर्य का गोचर 14 april 2023 तक सूर्य meen rashi में लगन पर ही है और षष्ठम भाव का स्वामी बनकर आता है। देखिए डिसिप्लिन, अनुशासन में विशेष वृद्धि होती हुई दिखाई देगी। स्वतंत्र विचारधारा, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की तीव्र इच्छा और थोड़ा अहंकार ये बढ़ेगा 14 april 2023 तक, ये एक स्थिति। साथ साथ षष्ठेश बनकर आया तो कहीं ना कहीं थोड़ा यहाँ पर हेल्थ का थोड़ा तो ध्यान रखना ही पड़ेगा षष्ठेश के संबंध के साथ ही, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा प्रभाव ये रहेगा, झगड़े का भी संबंध आ जाता है, तो थोड़ा ध्यान रखना है। और झगड़ा जो होगा वो कहीं ना कहीं आपकी ख्याति को लेकर, आपके अहंकार को लेकर, मतलब इन्हीं सब चीज़ों को लेकर हो सकता है, या कहीं ना कहीं आपके पर्सनालिटी को लेकर इस बेस के अंतर्गत यहाँ पर झगड़ा होने की संभावना रह सकती है। वहीं सूर्य का प्रभाव षष्ठेश बनकर सूर्य मेष राशि के अंतर्गत और आपके द्वितीय भाव में जब गोचर करेंगे तो वही दांतों से संबंधित रोग दे सकते हैं और कहीं ना कहीं आपका मनी रिलेटेड, आपके फाइनेंस रिलेटेड कुछ इश्यूज, आपके वहाँ पर झगड़े या कुटुंब से रिलेटेड, परिवार के लोगों को लेकर झगड़ा वगैरह और कुटुंब के लोगों की बातों को ज़्यादा रिस्पेक्ट देनी पड़ रही है, तो उसमें भी वहाँ पर संबंधित परेशानी आती हुई नजर आ रही है, वो एक प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। और सरकारी क्षेत्र से देखिए यहाँ पर चौदह april 2023 तक बहुत अच्छा समय है कि कर्म के मालिक के साथ सूर्य का गोचर रहेगा, तो सरकार से संबंधित कुछ भी काम करवाने हो चौदह april 2023 तक करवा लीजिए, बहुत फायदा रहेगा, आपका काम में सफलता आपको मिलेगी, आपको लाभ मिल जाएगा। जो व्यक्ति नौकरी भी प्राप्त करना चाहते हैं उनको मतलब गवर्नमेंट से रिलेटेड नौकरी प्राप्त करने के लिए मतलब समय अच्छा कह सकते हैं, वहाँ पर आपको लाभ मिलेगा। अगर इस टाइम में आपका कुछ ऐसा रिजल्ट आना हो, शेड्यूल आपका इंटरव्यू शेड्यूल होने, तो वहाँ पर आपको फायदा लाभ आपको मिलेगा। अब वहीं देखिए मंगल का गोचर, मंगल धन भाव के स्वामी हैं, भाग्य भाव के स्वामी बनकर चतुर्थ भाव में, मतलब भाग्य का मालिक, भाग्य आपको चतुर्थ भाव से आ रहा है और चतुर्थ भाव में मंगल, मतलब भूमि से संबंधित आपको बड़ा सुख, बड़ा लाभ आपको प्राप्त हो सकता है, बड़ा भाग्य का साथ आपको मिल सकता है। और वैसे धन भाव के स्वामी के साथ हैं तो रेंटल इनकम बढ़ भी सकती है आपकी, तो रेंटल इनकम हो सकता है आपकी प्रॉपर्टी है आप उसको रेंट पर चढ़ा दे तो वहाँ से आपको लाभ मिल जाएगा। अगर कोई आपका किसी तरीके का फ्लैट वगैरह है, शॉप वगैरह है, या किसी भी तरीके का हो सकता है खेत खलियान ही हो और आप उनको दे दे तो वो भी एक संभावना यहाँ पर बनती हुई दिखाई देती है। वहीं मतलब प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपको फ़ायदा या कोई प्रॉपर्टी आप बना सकते हैं, परचेस कर सकते हैं, तो मतलब या फिर आपका अगर आप कमर्शियली रियल एस्टेट वगैरह बिजनेस में भी वहाँ पर भी आप बहुत अच्छा करते हुए लाभ आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है। कुल मिलाकर इसमें इस दृष्टि से भी आपका अच्छा है कि हो सकता है कि धन आपका प्रॉपर्टी में जा रहा है और प्रॉपर्टी से धन आ रहा है, दोनों ही चीज़ें यहाँ पर एक परिवर्तन राजयोग का निर्माण मंगल और बुध में हो रहा है। तो ये एक माह के अंतर्गत प्रॉपर्टी बेचोगे धन आएगा, धन से फिर प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी से फिर धन, इस तरीके का एक बहुत अच्छा संबंध बन रहा है। ये निर्भरता वही जन्म कुंडली पर रहती है, दशा अंतर्दशा आपकी क्या चल रही है उन पर हमेशा रहेगी, ये प्रभाव देखने को मिलेगा। वहीं मंगल की दृष्टि के मंगल चतुर्थ भाव के अंतर्गत ये देखिए घर के अंतर्गत आर्ग्यूमेंट करते रहे नजर आओगे, कलह कलेश वगैरह ज़्यादा रहेंगे। वहीं मतलब मन में और कुछ डिज़ायर बड़ी बढ़ जाएंगे, साथ साथ बदले की भावना भी थोड़ा आएंगी। वहीं मंगल की चौथी दृष्टि सप्तम भाव पर रहेगी। वैसे तो 22 april 2023 तक वैवाहिक जीवन के लिए कोई नेगेटिव नहीं है, बढ़िया है आपका पार्टनर, पार्टनरशिप और रिलेशनशिप और आपके साथ साथ दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छी स्थिति कही जाएगी। वहीं मंगल की सीधी दृष्टि आपके दशम भाव पर रहेगी, तो विशेषतः दशम भाव मतलब कर्म स्थान में कुछ बड़ा बढ़िया करने के लिए और संबंधों को मधुर बनाए रखने के लिए अपने से ऊपर वर्ग के लोगों के लिए आप कुछ बेहतर प्रयास करते हुए नजर आएंगे। और वहीं मंगल की आठवीं दृष्टि अब आय भाव पर, आठवीं दृष्टि में थोड़ा दिक्कत रहती है चाचा मित्र बड़े भाई बहनों को लेकर आपकी दिक्कत, वहाँ पे संबंधों में मतभेद, परेशानी या उनसे संबंधित या उनको ही कहीं कहीं कष्ट आ जाए या उनमें हो सकता है किसी की तबीयत खराब है, बड़ी उम्र है तो वहाँ से हो सकता है कि वो चल बसे, तो वो भी एक स्थिति वहाँ पर बनती दिखती है, या कहीं ना कहीं उनके साथ संबंध टूट रहे हैं आपके आपस में, तो ये एक स्थिति वैसे भी एकादशी बनकर शनिदेव आपके बारहवें आपके खुद के लोस में कहीं ना कहीं वे भी आपके काम में व्यवधान डालने के लिए या वे भी आपका खर्चा कराने के लिए आतुर हैं, तो वो भी एक स्थिति कह सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अपने आप को अकेले भी देख रहे हैं, तो वो भी एक संभावना बनती दिखती है। वहीं कहीं ना कहीं मंगल की आठवीं दृष्टि में कहीं ना कहीं इनकम को लेकर, अगर आप व्यापारी हैं, इनकम को लेकर कुछ स्टॉपेज आ जाते हैं, कुछ हद तक स्टॉप लग जाता है किसी तरीके से, वो भी एक संभावना बनेगी। वैसे भी आपका खुद का धन भी आपको फौरन से आ रहा है तो वहाँ के लिए अच्छा है, लेकिन ये इस बात का भी आपको थोड़ा देखना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। अब देखिए इसके बाद बुध का गोचर, बुध जो कि चतुर्थेश बनते हैं, सप्तमेश बनकर धन भाव में है, तो व्यापार से धन वगैरह लाभ वगैरह, साथ साथ प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम से धन आ रहा है, तो वो भी एक अच्छी स्थिति है। साथ ही वाणी का बहुत अधिक उपयोग होता हुआ नजर आएगा, वाणी से संबंधित काम ज़्यादा और साथ साथ फाइनेंस रिलेटेड वर्क भी ज़्यादा बढ़ता हुआ आपका नजर आ रहा है। वहीं शुक्र का प्रभाव, शुक्र वृषभ राशि के अंतर्गत तृतीय भाव के अंतर्गत तृतीयेश बनकर छोटे भाई बहनों से सुख लाभ आपको मिलता हुआ नजर आएगा, छोटी छोटी यात्राओं से आप लाभ, आपको लाभ मिलता हुआ नजर आएगा।
आप अपनी हॉबीज़ पर काफ़ी काम करते हुए नजर आएंगे, वहाँ से खुशी, सोशल मीडिया वगैरह पर ज़्यादा वीडियो देखते हुए नजर आएंगे। अगर आपका वीडियो बनाने का ही काम है तो वहाँ पर भी आप काफ़ी अच्छा, काफ़ी लाभ आप लेते हुए नजर आएंगे। तो उन सब चीज़ों से आपको बहुत अच्छा, बहुत फ़ायदा आपको देखने को मिलेगा। और आप कहीं ना कहीं अगर, अगर आप वेब डिज़ाइनर हैं तो वहाँ पर आप बहुत अच्छा काम करते हुए नजर आएंगे। वेबसाइट डिज़ाइन वगैरह में उसमें बहुत अच्छा काम करेंगे। वहीं शुक्र की दृष्टि भाग्य भाव पर विशेष तौर पर आपके भाग्य में वृद्धि करने वाले धर्म को भी थोड़ा अपने हिसाब से करते हुए नजर आएंगे, अपनी सहूलियत के हिसाब से, जिसमें खुशी और आनंद मिले उस तरीके से आप धर्म को करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये भी एक अच्छी स्थिति कह सकते हैं। तो मित्रों यहाँ पर शुभ दिन एक से दो, चार से सात, नौ से ग्यारह, ग्यारह से तेरह, तेरह से पंद्रह, सत्रह से उन्नीस, उन्नीस से बाईस और सत्ताईस से उनतीस ये दिन आपके लिए काफ़ी शुभ हैं। अशुभ दिनों में दो से चार, सात से नौ, पंद्रह से सत्रह, उन्नीस से बाईस, उनतीस से तीस ये दिन अशुभ है। जो मिले जुले दिन रहते हैं उसमें मिला जुला ही प्रभाव देखने को मिलेगा आपको। यात्रा के योग में अकस्मात यात्रा दो से चार, सात से नौ की अचानक से यात्रा हो सकती है। मनोरंजन के लिए यात्रा करना चाहते हैं चार से सात, बाईस से चौबीस की हो सकती है। धार्मिक यात्रा एक से दो, नौ से ग्यारह की हो सकती है। अस्पताल, गुरु के आश्रम के संबंध या खुशी के लिए यात्रा पंद्रह से सत्रह की हो सकती है। और कष्ट के साथ यात्रा सात से नौ, पंद्रह से सत्रह, बाईस से चौबीस की हो सकती है। अमावस्या की डेट लिखी हुई है। उपाय क्या करनी चाहिए? उपाय के लिए ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते रहिएगा। और देखिए मंगल के प्रभाव में घर में कलह ना हो, घर में शांति बनी रहे, माँ बगलामुखी का चालीसा करना है, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। साथ ही साथ <clears throat> Ketu का प्रभाव के कारण लगन षष्ठम के अंतर्गत थोड़ा आपको गुप्तांगों से संबंधित परेशानी या दिक्कत दे सकता है, या ससुराल पक्ष से थोड़ा संतोष दे रहा हो तो वहाँ पर भी या जीवन साथी की इनकम को लेकर या वाणी को लेकर थोड़ा दिक्कत चल रही है तो वहाँ पर भी कुत्तों की सेवा करने से, स्ट्रीट डॉग की सेवा करने से आपको बहुत लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ इससे अचानक धन लाभ की भी आपको प्राप्ति हो सकती है, वहां से भी आपको फायदा मिल सकता है। साथ ही गाय को हरा चारा खिलाते रहिएगा, शनिवार को गरीबों को भोजन कराते रहिएगा। और देखिए बारहवें घर में शनि चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं डोनेशन आपके लिए मैंडेटरी कह लीजिए, मैंडेटरी है, करना ही होगा। दान करिए, गरीबों की सेवा करिए और कहीं ना कहीं लोगों से संबंधित या गरीब लोगों से संबंधित या जो व्यक्ति जो जिनको ज़रूरत है किसी भी तरीके की, उनको आप हेल्प करते हुए नजर आइए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अन्यथा आपका खुद का धन कहीं ना कहीं लॉस में जा रहे हैं, पैसा खर्चा हो रहा है, टिक नहीं पा रहा है, इस तरीके की दिक्कतें, बहुत बड़े बड़े खर्चे हो रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं उस पैसे का सदुपयोग कर लीजिए, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, आपके पुण्य में वृद्धि होगी। अन्यथा वो पैसा कि, किसी ना किसी कारण से खत्म हो जाएगा, खराब हो जाएगा। साथ ही सूर्य को जल चढ़ाते रहिएगा, आपको लाभ रहेगा। तो मित्रों जानकारी अगर आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय माता दी।